नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम. मैं Nidhi Shrimali आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने कन्या राशि वालों का फरवरी माह का मासिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले जान लेते हैं इस माह में आने वाले कुछ विशेष व्रत और त्योहारों के बारे में। 6 फरवरी को षटतिला एकादशी मनाई जाएगी, वहीं 9 फरवरी को मौनी अमावस्या आ रही है और 14 फरवरी को बसंत पंचमी का पर्व बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाएगा। तो ये तीन विशेष पर्व इस माह में आने वाले हैं। अब आते हैं ग्रहों की स्थिति पर कि ग्रहों की स्थिति इस माह में किस प्रकार से बदल रही है। सबसे पहले ग्रहों के राजा सूर्य की बात करते हैं, जो कि वर्तमान में अपनी सम राशि मकर में विराजमान है और 13 फरवरी को वे अपनी अतिशत्रु राशि कुंभ में प्रवेश कर जाएंगे। वहीं बुध ग्रह जो कि आपके राशि स्वामी भी है, उनकी बात करें तो वे वर्तमान में अपनी शत्रु राशि धनु में विराजमान है और 1 फरवरी को मकर में और पुनः 20 फरवरी को कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। मंगल ग्रह की बात करें तो वे वर्तमान में अपनी सम राशि धनु में विराजमान है और 5 फरवरी को अपनी उच्च की राशि मकर में प्रवेश कर जाएंगे और फिर वहां विराजमान रहेंगे। गुरु ग्रह की बात करें तो वे इस पूरे माह अपनी अतिमित्र राशि मेष में विराजमान रहेंगे। शुक्र की बात करें तो वे वर्तमान में अपनी शत्रु राशि धनु में विराजमान है और 12 फरवरी को वे अपनी अतिमित्र राशि मकर में प्रवेश करेंगे। शनि ग्रह इस पूरे माह अपनी मूल त्रिकोण की राशि कुंभ में विराजमान रहेंगे। वहीं राहु और केतु अपनी सम राशियां मीन और कन्या में इस माह विराजमान रहने वाले हैं। तो ये है इस माह की ग्रह गोचर की स्थिति। अब इन ग्रहों की स्थितियों का क्या प्रभाव आपको अपने इस माह पर देखने को मिलेगा उसके बारे में जान लेते हैं। तो शुरू करते हैं फरवरी माह का कन्या राशि वालों का मासिक राशिफल। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो मैं आपको राशिफल दे रही हूँ ये चंद्र गणनाओं पर आधारित है और ये आपकी राशि और लग्न दोनों के हिसाब से समान रूप से प्रभावशाली भी है। सबसे पहले आ जाते हैं आपके राशि स्वामी पर, जो कि हैं बुध। और बुध महीने के प्रारंभ में यानी 1 तारीख को ही आपके पंचम भाव में विराजमान होंगे और 20 तारीख तक पंचम भाव में रहेंगे। लग्नेश का अपने से पंचम जाकर बैठना बहुत ही अच्छी परिस्थितियां आपके लिए लेकर आएगा। बुध सौम्य ग्रह है, पंचम में बैठ रहे लग्नेश हैं तो आपकी बुद्धि को और अधिक प्रखर करेंगे। आप युक्ति से अपने कामों को बनाने में सफलता प्राप्त करेंगे। इस समय परिवार से चल रही मिसअंडरस्टैंडिंग भी समाप्त हो जाएगी। वहीं ददियाल से आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ और मजबूत होंगे। इस समय आपके बैंक से संबंधित सभी कार्य निर्विघ्नं संपन्न होंगे। बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए लोगों को बहुत अच्छा और विशेष लाभ इस माह प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। बुध चूंकि आपके कर्मेश भी हैं तो कर्मेश का भी अपने से अष्टम जाकर बैठना आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। हालांकि बुध अष्टम इतने अच्छे प्रभाव नहीं दे सकते, परंतु पंचम भाव में बुध बैठे हैं, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। यहाँ पर बुध आपको आईटी फील्ड से संबंधित कुछ विशेष और शुभ समाचार दिलवाएंगे। वहीं आप योजनाबद्ध तरीके से कार्यों को निश्चित रूप से समयावधि में पूर्ण कर लेंगे। वहीं 20 फरवरी के बाद का समय आप दोनों आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। लग्नेश और कर्मेश दोनों के हिसाब से बुध के रिजल्ट अच्छे रहेंगे। हालांकि बुध रोग भाव में जाकर बैठेंगे, पर शनि जो कि रोग भाव के ही स्वामी हैं, शनि के साथ बुध की युति आपके लिए कुछ विशेष और आकस्मिक जरूर करेगी और वो विशेष और आकस्मिक आपके लिए पॉजिटिव ही होगा। इस बात को आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। अब आते हैं आपके द्वितीय भाव यानी धन स्थान पर। आपके धनेश हैं शुक्र, जो कि आपके भाग्येश भी हैं, और शुक्र इस माह आकर बैठ रहे हैं आपके सुख स्थान में और 12 तारीख को चले जाएंगे आपके पंचम भाव में। पंचम भाव में जाकर शुक्र मंगल के साथ युति करेंगे और ये युति आपके लिए बहुत ही कल्याणकारी रहेगी। शुक्र के रिजल्ट आपको धनेश और भाग्येश दोनों के हिसाब से बहुत ही अच्छे और बेहतरीन देखने को मिलेंगे। यहाँ आपके काम इस महीने बनते हुए दिखाई देंगे, बाधाएं दूर हो जाएगी, घर में लग्जीरियस चीज़ों की खरीदारी आपके द्वारा की जा सकती है। इस समय कोई भी कार्य आपका अधूरा नहीं रहेगा। इस समय आपकी बाधाएं दूर होगी और डेफिनेटली आपके काम द्रुत गति से पूर्ण होते दिखाई देंगे। इस समय योजनाबद्ध तरीके से किए गए कार्यों का लाभ भी आप बहुत अच्छे से लेते हुए दिखाई देंगे। इस समय आपकी इच्छाएं पूर्ण होने से आपके मन में प्रसन्नता के भाव उत्पन्न होंगे। बुध के, सॉरी शुक्र के रिजल्ट आपके लिए बहुत ही अच्छे और शानदार देखने को मिलेंगे। कुटुंब में मान सम्मान आप प्राप्त करेंगे। आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। मित्रों के साथ आपका अधिक से अधिक समय व्यतीत होगा और आपको संकटों से निकालने का काम भी मित्र ही करेंगे। इस समय अचानक धन लाभ के भी योग बनेंगे और नए कार्य की शुरुआत भी आप कर सकते हैं। अब आते हैं आपके पराक्रम भाव पर। आपके पराक्रमेश और आपके अष्टमेश हैं मंगल, और अष्टम और पराक्रम भाव के स्वामी मंगल हो रहे हैं उच्च के और उच्च के होकर बैठ रहे हैं आपके पंचम भाव में। यहाँ पर जो साइंस की स्टूडेंट है उनको बहुत अच्छा लाभ मिलता हुआ दिखाई देगा। आपके छोटे भाई बहनों के साथ में आपकी ट्यूनिंग बहुत अच्छी रहेगी। राजनीति में आपकी पकड़ बढ़ेगी। इस समय आप जो भी कार्य योजनाबद्ध तरीके से करेंगे उसमें आप बहुत अच्छी सफलता, मान सम्मान सब प्राप्त करेंगे। यात्राएं करते समय थोड़ा सा ध्यान रखें कि ट्रैफिक नियमों का पालन हो और लंबी दूरी की यात्रा को अगर हो सके तो अवॉइड जरूर करें, यानी ऐसी यात्रा खुद ड्राइव करके ना जाएं। इसमें आपको यातायात के संसाधन ले लेना ही बेहतर रहेगा। अचानक धन लाभ के भी योग आपके जीवन में बनेंगे, गुप्त शत्रु समाप्त हो जाएंगे। तो मंगल के रिजल्ट आपके लिए बहुत ही अच्छे और बेहतरीन रहेंगे। अब आते हैं आपके सुख स्थान पर। आपके सुखेश और आपके सप्तमेश दोनों ही हैं गुरु, और गुरु अष्टम भाव में अपनी अतिमित्र राशि में बैठ रहे हैं। तो ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा और गुरु के बेहतरीन परिणामों को प्राप्त करने का है। हालांकि गुरु अष्टम में इतने अच्छे परिणाम नहीं देते, परंतु फिर भी आपको संभल कर रहने की आवश्यकता है। सोच समझ कर जो भी डिसीजन लेंगे उसमें आप सफलता जरूर प्राप्त करेंगे। इस समय प्रॉपर्टी से संबंधित कार्यों में आपको निश्चित रूप से सफलता प्राप्त होगी। माँ के साथ आपके संबंध और अधिक प्रगाढ़ होंगे। ससुराल वालों से पूरा हेल्प आपको मिलता हुआ दिखाई देगा। वहीं इस समय व्यापार में भी आप योजनाबद्ध तरीके से कार्यों को क्रियान्वित करते हुए दिखाई देंगे। परंतु अगर आप नया व्यापार शुरू करने जा रहे हैं तो आपको पार्टनरशिप में काम नहीं करना चाहिए, इंडिविजुअल काम करना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब आते हैं आपके पंचम और षष्ठम भाव पर, जिसके स्वामी हैं शनि और रोग भाव में स्वग्रही हो रहे हैं। हड्डियों से संबंधित, मांसपेशियों से संबंधित दर्द के मामले में थोड़ा सा सावधान और सजग रहें। आपके शत्रु इस समय आपसे कांपेंगे। आपकी मेहनत का फल आप जरूर प्राप्त करेंगे। विद्यार्थी वर्ग शिक्षा, अध्ययन, अध्यापन में बड़ी सफलता प्राप्त करते हुए दिखाई देंगे। यहाँ तक कि जो न्यायिक प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं या फिर क्लैट की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये समय बहुत ही अच्छा और उन्नतिदायक रहेगा। यानी शनि के रिजल्ट जैसे आपको अब तक मिलते आए हैं वैसे ही और भी अधिक अच्छे परिणामों से आप इस माह अवगत हो जाएंगे। अब आते हैं आपके लाभ भाव पर। लाभ भाव के स्वामी हैं चंद्रमा, जो कि थोड़े से फ्लक्चुएट होते रहते हैं, इसलिए लाभ की स्थितियां भी फ्लक्चुएशन से भरी रह सकती है। अपने लाभ को कहाँ निवेश करना है, थोड़ा इस बात पर विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। आपका लेवल और सर्कल बढ़ेगा। इस समय मित्रों की संख्या में भी वृद्धि होगी, परंतु किस मित्र को अपने करीब रखना है, किससे डिस्टेंस मेंटेन करना है, ये आपको तय करना होगा और ये तय करना बेहद आवश्यक भी है। इस समय सामाजिक मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। सामाजिक कार्यक्रमों में आप अपने परिवार के साथ हिस्सा लेते हुए दिखाई देंगे। अब आते हैं आपके द्वादश स्थान यानी खर्च भाव पर। खर्च भाव के स्वामी हैं सूर्य, जो कि आधे माह तक आपके पंचम भाव में बैठेंगे और उसके पश्चात वे आपके षष्ठम भाव में शनि के साथ युति करके विराजमान होंगे। यहाँ पर सूर्य तेरह तारीख तक आपके पंचम भाव में बैठ रहे हैं। पंचम भाव में सूर्य का बैठना थोड़ा सा आपके खर्चों को बढ़ा सकता है। हालांकि खर्च भाव के स्वामी हैं तो आप अपने खर्चों को बढ़ने के बाद में भी नियंत्रित और बैलेंस करते हुए दिखाई देंगे। कोई भी काम ऐसा ना करें जिससे आपके अपनों का मन आहत हो जाए। घर के बुजुर्गों की सलाह लेकर इस समय आपको काम करना चाहिए।
तेरह तारीख को जब सूर्य राशि परिवर्तन कर आपके अपने से सप्तम बैठेंगे, शनि के साथ युति करके बैठेंगे, पिता के साथ मतभेद हो सकते हैं, थोड़ी सावधानी रखें, पर सूर्य अपने ही घर को देखेंगे। विदेशों से बहुत अच्छा लाभ प्राप्त होगा। मेडिकल साइंस में आपको बहुत बड़ी सफलता के योग बनेंगे। मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए लोगों को बहुत अच्छा और विशेष लाभ इस समय देखने को मिलेगा और विदेशी कंपनियों के साथ आप नए नए टाई अप करते हुए दिखाई देंगे। तो ये है कन्या राशि वालों का फरवरी माह का मासिक राशिफल। अब आते हैं कुछ उपायों पर कि क्या विशेष उपाय आपको इस माह करने चाहिए। तो संकट नाशक गणेश स्तोत्रम का पाठ आप जरूर करें। तुलसी के पौधे को रोजाना सींचें। गणपति जी को प्रत्येक बुधवार ग्यारह दुर्वा जरूर चढ़ाएं और ओम गंग गणपते नमः का जाप करते हुए प्रत्येक दुर्वा गणपति जी को अर्पित करें। तो ये कुछ उपाय हैं जो कि आपको इस माह करने हैं। पर यदि आप अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से अपने भविष्य से जुड़े हुए प्रश्नों के उत्तर प्राप्त कर अपने भविष्य के मार्ग को क्लियर करना चाहते हैं, उन्नति दायक बनाना चाहते हैं, तो आप टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और पर्सनल मीट के माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पर कॉल या व्हाट्सएप के माध्यम से संपर्क कर सकते हैं। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा Nidhi Shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, कालसर्प दोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।